असलाम नीकुम, lesson number 4, lecture number 9, exercise number 4C, question number 10, change these mixed numbers into percentages, हमने mixed number को change करना है percentage में, part number 8, 4 into 1 by 4, solution है हमारे पास, सबसे पहले कि हमने mixed number को change करना है fraction में, 4, 4's are 16, और इस 1 को इसमे add करेंगे तो 17 आ जाएगा, और denominator सेम का सेम देगा, 17 over 4, mix number को हमने change कर दिया fraction में, अब हमने इसको change करना है percentage में, और हमने पता percentage में change करने के लिए denominator में क्या आना चाहिए 100, अब हमने 4 को किसी ऐसे number के साथ multiply करना है, कि denominator में क्या आ जाए 100, हमने पता 4 हम 25 से multiply करेंगे, तो denominator में क्या आ जाएगा, 100, और जिस number से हम denominator के साथ multiply करते हैं, उसी को हम denominator में भी multiply करेंगे, अब 17 को 25 से multiply करेंगे, तो 4 25 आ जाएगा, और 4 को 25 से करेंगे, तो 100 आ जाएगा, अब denominator में क्या आ जाए 100, तो जो denominator को क्या हो जाएगी, इसकी percentage, 4 25 percentage, next हम इसका पार्ट करेंगे f 8 into 7 by 10 इसको भी सबसे पहले हम simple fraction में change करेंगे then इसको percentage में solution है हमारे पास 10 को 8 से multiply करेंगे 80 और 7 को एट किया 87 over 10 आ गया अब denominator में हमें क्या चाहिए 100 percentage में change करने के लिए अब हम 10 को किसी ऐसे number के साथ multiply करेंगे denominator में क्या आज है 100 हमें पता 10 को 10 से multiply करेंगे तो भी denominator में क्या आजाएगा 100 और इसे तरह 10 को हम dt 7 के साथ भी multiply करेंगे तो क्या आजाएगा 870 870 over 100 और यह अब percentage में change हो जाएगा 870 percentage next exercise number 4 को question number 11 change this into percentage अब इसको भी हमने पिसमें change करना है percentage में अब हम आपस यह एक number 6 इसको हमने change करना है परसे अब इसके तो denominator में कुछ नहीं है मिन जिसके denominator में क्या होता है 1 तो अब इसके denominator में क्या है 1 अब हमने 1 को किसी ऐसे number के साथ multiply करना है 100 by 100 के साथ तो 6 को 100 के साथ करेंगे 600 आजाएगा बान को 100 के साथ करेंगे तो 100 आजाएगा तो यह किसमें change हो गया 600 percentage में next अब हम question number 12 करेंगे change this into percentage इसको भी हमने किसमें change करना है percentage में लेकिन यह किसमें दिया गयाρά है decimal में giving 0.23 f paust आप यह भी December में दिया गया इसके denominator में कुछ नहीं है हमें पर जिसके denominator में कोई number ना हो इसके denominator में क्या हुता है one आब हमने one को किसी ऐस debtor के साथ multiply करना है कि denominator में क्या आजाया wein हमें always have 100 के साथ disclosureべき हम इसको 100 x 100 साथ मालिप्लाइगे 0.23 को 100 से मल्टिप्लाइए करेंगे तो हमारे पास 23 आ जाएगा 1 x 100 से मल्टिप्लाइए करेंगे तो 100 आ जाएगा और यह किसमें हो गया percentage में क्या गया 23 percentage exercise number 4C classion number 15 change these decimal numbers into percentage percentage, इसका part number A है हमारे पास 0.39, ये भी टारसी में इसको भी किसमें change करने है, percentage में, solution है हमारे पास, 0.39, अब इसके denominator में क्या आया है, वान, इसको भी हम किसके साथ multiply करेंगे, 100 by 100 के रहाँ, अब 0.39 को 100 से multiply करेंगे तो क्या देगा, 39, और 1 को 100 से multiply करेंगे तो क्या देगा, 100, अभी किसमें चेंज हो गया? परसंटेज में, 39 परसंटेज. नेट से मैं पास डाइडी है. Exercise No. 4C, Question No. 10, 11, 12, 15. Part of the efforts solve on your notebook. Thank you student.